जैसा कि पिछले एपिसोड में हमें ये दिखाया जाता है, अब चैंग की लड़ाई होने वाली थी इस बंदे के साथ। चैंग उसके साथ शर्त लगाता है कि अगर मैं हार जाता हूँ तो मैं तुम्हें अपना ये स्पेशल वेपन दे दूँगा। वो बंदा भी इस शर्त के लिए मान चुका होता है और उसके बाद दोनों में घमासान लड़ाई शुरू हो चुकी होती है। वो बंदा हमला तो करता है, लेकिन चैंग अर्थ स्केपिंग टेक्निक का इस्तेमाल करके वहाँ से भाग जाता है और ये सोच रहा होता है, अब मुझे पता चला आखिर सब लोग इसे अर्थ स्केपिंग टेक्निक का मास्टर क्यों कहते हैं, क्योंकि इसकी ये टेक्निक बहुत ही ज़्यादा स्मूथ है। अब वहाँ पर काफ़ी सारे होल्स होते हैं तो इसे समझ नहीं आ रहा था, तो ये चारों तरफ देख रहा होता है, लेकिन चैंग अपनी हरकतों से बाज नहीं आने वाला था। वो पीछे से फिर से बाहर निकलता है और हमला कर देता है और थोड़ा सा जो उसका आयरन रहता है वो अंदर दब चुका होता है, लेकिन कुछ होता नहीं है। ये बंदा एकदम डर चुका रहता है और सोच रहा था इसने तो मुझे एकदम डरा ही दिया, हालांकि मैं बच गया बार बार क्योंकि मैंने ये आर्मर पहना हुआ है, लेकिन फिर भी आर्मर के अंदर थोड़ा सा छेद हो चुका होता है। और उधर हमें चैंग सोच रहा होता है कि अरे ये क्या हो गया, लेकिन मैंने अभी तक अपनी पावर का थोड़ा सा भी इस्तेमाल नहीं किया है, फिर भी मैंने इसके पिछवाड़े वाले आर्मर में थोड़ा सा छेद कर दिया। वो बंदा तुरंत ही पीछे मुड़ता है और चैंग पर जोरदार हमला करता है, लेकिन वो उस हमले से बच चुका होता है। वो लगातार हमला करते जा रहा होता है, चैंग भी उससे लगातार बचते जा रहा होता है। लोगों को ये मैच देखने में बहुत ज़्यादा मजा आ रहा होता है। सब लोग जोश जोश में चिल्लाने लगते हैं कि वाह क्या मैच है, क्योंकि ऐसा मैच वो बहुत लंबे समय बाद देख रहे हैं। अब आगे हमें ये बताया जाता है कि ऐसे करते करते आधा घंटा फिर एक घंटा ऐसे बीत चुका होता है, उनकी लड़ाई जारी रहती है। यहाँ ये बंदा बहुत ही ज़्यादा थक चुका है, लेकिन फिर भी चैंग पे हमला करते जा रहा होता है और फाइनली फाइनली चैंग पकड़ा जा चुका होता है और चैंग ने सरेंडर कर दिया है और वो बंदा जीत चुका होता है। लेकिन मैं आपको ये राज की बात बता देना चाहता हूँ कि ये पसीना बिल्कुल भी नहीं है, ये तो चैंग ने अपने वाटर स्पेल का इस्तेमाल किया था। ये ऐसा दिखाना चाहता था कि ये बहुत ज़्यादा थक चुका है, लेकिन इस, ये अभी थका नहीं रहता है, ये तो अभी बहुत लंबी लड़ाई लड़ सकता है और जानबूझ के हारा है, क्योंकि इसे आपको पता है ना, बस टॉप थर्टी के अंडर में आना था, उससे ज़्यादा इसे कुछ नहीं चाहिए था, क्योंकि अगर ये उससे आगे आएगा तो लोगों की नज़रों में आ जाएगा। तो चैंग हार चुका होता है जैसे उसने कहा था। वो इस वेपन को इस बंदे को दे रहा होता और कह रहा था कि मेरे दोस्त, आज तुमने आज तुमने मुझे ये भरोसा दिला दिया है कि सिर्फ ताकत और वेपन होने से कुछ भी नहीं होता है, तुम्हारे अंदर अगर स्किल नहीं है तो तुम कुछ भी नहीं कर सकते हो। और ये कहने के बाद वो जा रहा होता है। असल में ये सभी इसलिए कह रहा होता है क्योंकि इसे अपनी रेपुटेशन जो बचानी थी, रेपुटेशन पहले ही बिगड़ चुकी थी, अब बस अच्छा कर रहा होता है। लेकिन यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा खुश रहता है क्योंकि ये जो वेपन रहता है बहुत ही तगड़ा रहता है और सोच रहा था अब तो बहुत ही ज़्यादा मज़ा आएगा। लेकिन तब तक आंट वहाँ पे आ जाती है और उस वेपन को ले लेती है। आंट उससे कह रही होती कि ओ चैंगशू इस वेपन को भूल गया, अरे मैं तुम्हें बताना ही भूल गई कि ये जो वेपन है मेरे अंकल ने प्री ऑर्डर किया था, तो ये चैंगशू ने उनसे बस उधार लिया था। फिर आंट वो वेपन लेती है और वहां से जाने लगती है। ये बंदा रो रहा होता है कि इतनी मुश्किल से तो मैं मैच जीता था। यहाँ पर चैंग बहुत ही ज्यादा खुश रहता है और सिस से कह रहा होता है तुम्हें पता है वो वेपन जब मेरे साथ था ना तब एकदम कर्मा खतरनाक वाला मेरा बढ़ गया था, अब उससे छुटकारा मिल गया है तो मुझे बहुत ही ज्यादा अच्छा लग रहा है। लेकिन आंट चिल्लाते हुए आ रही होती है कि चैंगशू आखिर तुम ये इतना ताकतवर वेपन किसी आउटसाइडर को कैसे दे सकते हो? शुक्र मनाओ मैंने तुम्हें बचा लिया। देखो, तुम्हारे लिए मैं ये तुम्हारा प्यारा सा वेपन वापस ले आई हूँ। उस वेपन को देखते ही इसे ऐसा लग रहा था कि जैसे ये वेपन उसे खा जाएगा, क्योंकि जब से ये वेपन इसकी ज़िंदगी में आया है, तब से इसका जो रेपुटेशन है वो एकदम लो पे लो होते जा रहा है। अब ऐसे करते करते कंपटीशन आगे बढ़ता है और फिर छः सात दिन ऐसे बीत चुके होते हैं। चैंग का पोजीशन होता है 360 अभी ये हारा नहीं होता है क्योंकि अभी मैच बाकी रहता है और जो ली है वो लगातार मैचेस हार रही होती है तो पाँच दिनों में इसे लगातार मैचेस भी जीतने होंगे अगर इसे अपनी पोजीशन ऊपर बढ़ानी है तो। इधर हमें प्रिंस को दिखाया जाता है जो कि चैंग को बोतल देता है और कह रहा होता है कि यहाँ की सिक्योरिटी तो बहुत ज़्यादा ही टाइट है, मैं तो तुमसे बात करने के लिए भी वक्त नहीं निकाल पा रहा हूँ। चैंग कहता है, अरे नहीं, इसमें उनकी कोई भी गलती नहीं है। असल में बात यह है कि जो नॉर्मल मैच का लेंथ रहता है वो मेरे मैच में कुछ ज़्यादा ही बढ़ जाता है, तो इसमें उनकी कोई भी गलती नहीं है, एक तरीके से मेरी ही गलती है। अचानक से दोनों एकदम साथ में कहते हैं, क्या तुम्हें भी वो महसूस हुआ? हाँ, वो कहता है मुझे भी महसूस हुआ। सी गॉड टेम्पल के पास कोई बहुत ही ताकतवर शख्स आया हुआ है। इधर हमें सी गॉड टेम्पल को दिखाया जाता है जहाँ पर सब लोग पूजा करने के लिए आते हैं चैंग की। हालांकि चैंग ने वहां पर भी अपना एक पेपर क्लोन छोड़ दिया रहता है, जिसकी वजह से चैंग को आसानी पड़ता है ये देखने में कि आखिर वहां पर कौन आया है। इधर हमें कुछ बंदों को दिखाया जाता है जहां पर ये बूढ़ा रहता है, कह रहा होता है कि आपने इस जगह को चुन लिया है। वो प्रिंस कहता है नहीं, अभी फिलहाल के लिए मैंने उतना कुछ सोचा नहीं है, हालांकि मुझे ये जगह पसंद है क्योंकि यहाँ पे ड्रैगन क्लैन भी इन्वॉल्व है, लेकिन मैं उस ड्रैगन क्लैन से बात नहीं करना चाहता हूँ क्योंकि शुरुआत से ही वो ड्रैगन क्लैन बहुत ही ज़्यादा एरोगेंट रहा है और उससे बात करने में मज़ा भी नहीं आएगा। देख रहे हो ये टेम्पल कितना ज़्यादा अच्छा है, जो अच्छे लोग हैं वो यहाँ पे मन्नत मांगने के लिए आते हैं और जो बुरे लोग हैं वो उसे ये टेम्पल सजा देता है। कितना ज़्यादा अच्छा है, बस ड्रैगन क्लैन ना होता तभी चैंग का पेपर क्लोन आता है, वो एक बुक को गिरा देता है और कह रहा होता है ओ हो ब्रदर देखो तुमने तो ये बुक गिरा दी, लेकिन जो प्रिंस होता है वो कह रहा होता है ये बुक तो मेरी है भी नहीं, आखिर तुम्हें कैसे पता है कि ये बुक मेरी है। तब पेपर क्लोन कह रहा होता है तुमने अभी तक बुक को देखा भी नहीं है और तुम ये कैसे कह सकते हो कि ये बुक तुम्हारी नहीं है, जरा इसे एक बार देखो तो सही, और ये बुक भी कोई स्पेशल बुक रहती है। वो प्रिंस बुक को खोल कर देखते हैं लेकिन बुक में ऐसा कुछ भी नहीं रहता है जो उन्हें चाहिए रहता है। तो वो चैंग से कह रहे होते हैं कि आखिर तुम हो कौन, तुम तो मुझे जानते भी नहीं हो, तो तुम मुझे ये बुक क्यों देना चाहते हो। चैंग कहता है कि मेरी आंखें आपको नहीं जानती है लेकिन मेरा दिल वो आपको जानता है। ये कह रहे होते हैं कि अच्छा ऐसी बात है, तुम कहाँ से आए हो। वो अपने बारे में बताने लगता है। तो ये कहते हैं अगर ऐसी ही बात है तो तुम पेपर क्लोन में क्यों आए हो, रियल बॉडी में क्यों नहीं। इस बात को सुनने के बाद वो जहाँ गार्ड से रहते वो कह रहे होते क्या ये पेपर क्लोन है, असली इंसान नहीं है। ये कह रहा होता है कि मैजेस्टी इसके लिए प्लीज़ आप मुझे माफ़ कर दीजिए, उम्मीद करता हूँ कि आप समझ सकते हैं कि मैं क्यों नहीं आया हूँ अपनी रियल बॉडी में। वो कहते हैं कि ठीक है, मुझे लगता है मेरा और तुम्हारा यहाँ पर बात करना ज़रा भी सही नहीं रहेगा, तो चलो किसी और जगह चलते हैं। वो जो पीछे बंदा रहता है वो एक पेंटिंग निकालता है, ये पेंटिंग के अंदर घुस रहे होते हैं और कह रहे होते हैं कि आओ इस पेंटिंग के अंदर बात किया जाए। चैंग हैरान तो रहता है देख के और वो सोच रहा था मैं तो यहाँ कुछ और ही करने के लिए आया था इसके साथ, लेकिन चलो अब चल कर देख लिया जाए आखिर ये क्या करना चाहता है। पेंटिंग के अंदर की दुनिया बिल्कुल असली दुनिया जैसी लग रही होती है। वो जो प्रिंस रहते हैं कह रहे होते हैं कि आओ आखिर बैठते क्यों नहीं हो।
फिर चैंग आता है, बैठ जाता है। वो बुक को दिखा रहे होते हैं और कह रहे होते हैं, इसमें ये सब जो लिखा हुआ है, आखिर तुम इससे साबित क्या करना चाहते हो? फिर चैंग उन्हें बता रहा होता है, लंबा चौड़ा उनके बीच में भाषण होता है कि ये बताना चाह रहा हूँ, ये बताना चाह रहा हूँ, मतलब सारी अच्छाइयाँ बताना चाह रहा है। फिर उसके बाद में उन दोनों के बीच में बहुत सारी लंबी लंबी बातें चलती है और अब वो लोग पेंटिंग से बाहर निकल चुके होते हैं। चैंग उनसे जाते जाते कह रहा होता है कि मेरी बात पे ज़रा गौर फरमाइएगा, जो भी मैंने आपसे कहा है एक बार ज़रूर उसके बारे में डिस्कशन करिएगा। वो कहता है कि तुम ज़रा भी चिंता मत करो, तुम्हारी बातें हमें बहुत अच्छी लगी। चैंग वहाँ से जाने लगता है। ये लोग उसी के बारे में बात कर रहे होते हैं, चैंग के बारे में। इन्हें नाम तो नहीं पता रहता है, लेकिन इन्हें किसी न किसी बंदे पे शक ज़रूर रहता है। कोई ऐसा बंदा जो कि बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन हो और साथ ही साथ उसका ड्रैगन क्लैन से भी कुछ ना कुछ रिलेशन हो, क्योंकि वो लोग इतना ज़रूर जानते थे कि जो सी गॉड है वो कोई गॉड नहीं है, वो एक इंसान है जिसका ड्रैगन क्लैन से भी कनेक्शन है। और ये लोग तहकीकात करना चाहते थे, जानना चाहते थे कि आखिर में ये सी गॉड है कौन, क्या ये सचमुच भगवान है या फिर इंसान है। हालांकि इन्हें क्लू मिल चुका होता है कि वो कोई इंसान ही है। अब इस तरफ हमें दिखाया जाता है जहाँ सिस चैंग से कह रही होती है कि संडे को फिर से बैटल होने वाला है और मैं उस बैटल से पहले बहुत ही ज़्यादा नर्वस हूँ, क्या तुम मुझे बता सकते हो कि मुझे क्या करना चाहिए? लेकिन इधर चैंग कुछ और ही सोच रहा होता है। वो सोच रहा होता है, लगता है मैंने प्रिंस को अच्छी तरीके से बेवकूफ़ बना दिया है। मुझे तो बहुत ज़्यादा डर लग रहा था, लेकिन मैंने सही शब्दों का उच्चारण किया और प्रिंस को बहुत अच्छी तरीके से बेवकूफ़ बना दिया है। इस बारे को ले इस बार को लेकर ये बहुत ज़्यादा खुश रहता है। वो कहती है क्या हुआ ब्रदर, कुछ हुआ है क्या? वो कहता है कि नहीं कुछ भी नहीं। यहाँ पे ये कह रही होती है कि तुम्हें पता है ना मेरी पोजीशन कहाँ है, मेरा मेरे ऊपर कितना ज़्यादा प्रेशर है, क्या मैं कोई बहाना नहीं बना सकती हूँ, कुछ भी बहाना बना दूँ कि ये हो गया ये हो गया और कॉम्पिटिशन से बाहर निकल जाऊँ। चैंग उससे प्लान के बारे में बताता है कि देखो अगर तुम्हें कंपटीशन में हिस्सा नहीं लेना है तो तुम्हें इस तरीके को आजमाना पड़ेगा, और फिर वो उसे सारी डिटेल में बता रहा होता है। वो सोच रही होती है कि अच्छा सारा डिटेल में। उसके आगे हमें ये बताया जाता है कि चैंग को बाद में अपने इस डिसीजन पे बहुत ज़्यादा ही पछतावा होता है। तो वो तो आपको आगे ही पता चलेगा कि आखिर उसे अपने इस डिसीजन पे क्यों पछतावा होगा। तो ठीक है गाइस, फिर मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।